प्याज की उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत, वंदन, अभिनंदन। किसान मित्रों, मैं हूं आपका कृषक मित्र और आप बने हैं अपने यूट्यूब चैनल प्याज की उन्नत खेती पर। किसान भाइयों, जब पाँच रुपये प्याज का रेट बढ़ता है तो टीवीओ में हाहाकार मच जाता है, अखबारों की सुर्खियां बन जाता है, सरकार एक्सपोर्ट बैन कर देती है, किसी के किचन का बजट बिगड़ जाता है, किसी को महंगाई ज़्यादा होती है। आरबीआई के गवर्नर भी इस महंगाई के दौर में और इस पाँच रुपये बढ़े हुए प्याज के चक्कर में महंगाई की दर है उसको दिखा दिखा कर पेपर पेपर और अखबारों की सुर्खियां बना देते हैं। आज jio और airtel ने 12 से 15 परसेंट अपने रिचार्ज वाउचरों में उनके जो टैरिफ प्लान है उनमें बढ़ोतरी की है। तो इससे महंगाई नहीं बढ़ेगी, इससे बिल्कुल महंगाई बढ़ने वाली नहीं है। दो रुपये चार रुपये यदि गेहूं का रेट बढ़ गया था तो लोगों को महंगाई दिखने लगी थी, सरकार ने आयात कर लिया। भारत देश के किसानों के किसानों के गले के ऊपर छुरियां लगा दी। लहसुन का रेट बढ़ गया, चाइना से दो नंबर में लहसुन आ रहा है। प्याज का रेट बढ़ गया तो इजिप्ट के किसानों का भला कर दिया। सोयाबीन का रेट बढ़ गया तो सोयाबीन उन्होंने दूसरे देशों से मंगाकर, पाम ऑयल मंगाकर और सोयाबीन ऑयल मंगाकर, सोयाबीन मंगाकर सोयाबीन के रेट कम कर दिए। और आज जब टैरिफ प्लान बढ़े हुए हैं तो कोई किसी को किसी को महंगाई नहीं दिख रही है। सिर्फ किसान की फसलों का भाव बढ़ता है, सब्जियों का भाव बढ़ता है, दूध का भाव बढ़ता है, गेहूं का भाव बढ़ता है, तो इन लोगों को महंगाई दिखती है। और आज आज उन्हें कोई महंगाई नहीं दिख रही। बहुत बढ़िया है, ऐशो आराम की चीजें है ना, उसमें चाहे कितनी महंगाई लगा दे कोई दिक्कत नहीं है किसी को। सिर्फ किसान की फसल जो 12 महीने अपने खून पसीने से सींचता है, उसका यदि दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये का यदि रेट टाइट हो गया, और वो भी सीजनेबल ही होता है, जब प्याज कम होता है या गेहूं जिस वर्ष प्रकृति साथ नहीं देती उस वर, उस वर्ष गेहूं कम होता है, उत्पादन कम होने की वजह से दो चार दस रुपये बढ़ जाता है तो हा हुल्ला कर देते हैं। आज किसी प्रकार से किसी को कोई समस्या नहीं है, कोई रोड पे नहीं आ रहा है, कोई कैमरे के सामने मैडम नहीं आ रही है, कोई आ, किसी को भी आ, कैमरे के सामने आने की फुर्सत ही नहीं है, क्योंकि महंगाई बढ़ चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। हर चीज़ों के रेट बढ़ा दिए जाएंगे, इलेक्ट्रिक के रेट बढ़ा दिए जाएंगे, और जो भी किसानों को जिस वस्तु की आवश्यकता हो उसके रेट हाई फाई किए जाएंगे, अभी खाद के रेट बढ़ा दिए जाएंगे। लेकिन प्याज का रेट पाँच रुपये बढ़ गया तो उन्हें बहुत ज़्यादा समस्या पैदा हो जाएगी। तो जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, ताकि जो सरकार के अधिकारी हैं, सरकार में बैठे मंत्री हैं, उन तक मेरी बात पहुंच सके। आप क्यों करते हैं ऐसा? किसानों के गले के ऊपर छुरियां क्यों लगाते हैं? अरे भाई, बारह महीने में दो महीने तीन महीने ही रेट टाइट रहता है। बारह महीने तो आप फ्री में ही खा रहे हो, गेहूं फ्री में खा रहे हो। अरे फ्री में खाने की आदत को बंद करो। इन किसानों के बारे में भी सोचो। किसानों के बारे में यदि सोचना बंद कर दिया तो एक दिन गेहूं खाने के लाले पड़ जाएंगे, लाल गेहूं खाएंगे आप लोग। इसलिए किसी भी प्रकार से यदि प्याज पे हम भी तो उस टैरिफ प्लान की महंगाई को झेलेंगे, खाद की महंगाई को झेलेंगे। आज आप पांच रुपए, दो रुपए, दस रुपए यदि प्याज, आलू, टमाटर और सब्जियां महंगी हो गई है तो आपको बहुत महंगाई दिख रही है, क्योंकि खाने की चीज में ही महंगाई है बस। ऐशो आराम की किसी भी चीज में कोई महंगाई नहीं है। आप उसको भी कंट्रोल कीजिए। आप सड़क पर आइए, टैरिफ प्लान जो बढ़े हुए हैं उनके खिलाफ सड़क पर आइए। एक समय ऐसा आ जाएगा यदि किसानों को नहीं संभाला गया तो गेहूं खाने के लाले पड़ जाएंगे, प्याज खाने के लाले पड़ जाएंगे, विदेशों से चाइना की लहसुन खाना पड़ेगी। तो ज्यादा से ज्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय बलराम, जय किसान, जय जवान।